हेलो गाइस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो ऑनलाइन एक्जाम होते हैं उसमें रेइस्टेशन कैसे करना है तो गाइज अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर प्रेस कर लें यहां पर आपको इ स्क्रीन रेकाइब इस्टाइब करते हैं और आपको बताते हैं तो सब्से पहले हमें हमें क्रूं ब्राउज्ञ्ञ और उपन करने लेगा उसके बाद गाईस हमें क्या करना है सबसे ऊपर वाली साइड पर हमें क्लिक करना है और फिर फादर का नाम उसके बाद डेट और बर्थ तो गाईस सब मैं बता दूँ आपको ये ये जो स्मार्ट कार्ड मिला होगा या पुराना आपको आपके पास एडमेट कार्ड होगा सेम उसी मैं से देख कर लिखना है क्योंकि इसमें जो कैपिटल और स्मॉल रहते हैं जो वार्ड उसका बहुत ही ज्यादा महत्व होता है जैसा कि स्मार्ट कार्ड में लिखा होगा आपको स जैसे ही create पर click करेंगे उसके बाद आपको password create करना है तो आपको same password डालना है जो आपने RGPB side में डाला था पहले और ग्याज मैं आपको बता दूँ जो आप password बना रहे हैं उसका जो पहला अक्षर पहला letter होगा वो capital में होगा उसके बाद सभी letter small में होंगे फिर आप create password पर click करेंगे तो आप आपकी जो ID है वो मांगेगा यानि enrollment number और नीचे जो आपने password बनाया था वो ही आप login कर लेंगे तो आपकी ID खुल जाएगी यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकान को जरूर प्रेस करें मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हैं और जय भारत